नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो आठवीं क्लास की पुस्तक है, इसमें पॉलिटी वाला जो हमारे अभी Chapter चल रहे हैं, तो उसमें ये लास्ट Chapter है, अध्याय 16 राष्ट्रीय सुरक्षा। तो इसके साथ ही एट्थ क्लास आपकी कंप्लीट हो जाएगी। इसमें आपकी Geography, History, Polity वो सब कंप्लीट हो चुकी है एट्थ क्लास तक। नाइन्थ और टेंथ की हिस्ट्री ज्योग्राफी हो चुकी है और अब ये लास्ट पॉलिटी चल रही है। इसके बाद नाइन्थ और टेंथ की पॉलिटी और बचेगी, तो बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये इसका लास्ट Chapter हम कंप्लीट कर लेते हैं। इससे पहले आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है, क्या कि राज्यों के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राज्यों के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? यह आपको कमेंट करके बताना है। तो हम आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा, एक अवधारणा के अनुसार किसी राष्ट्र के निर्माण में चार तत्व अनिवार्यतः शामिल होते हैं: भूमि, जनसंख्या, संप्रभुता और सरकार। राष्ट्र की अखंडता को बनाए रखने और अर्थात देश की सीमाओं की रक्षा के लिए सेना भी राष्ट्र का एक अनिवार्य अंग है। भारत की सेना देश का गौरव और हमारा विश्वास है। भारतीय सैनिकों ने अपने शौर्य और बलिदान से विश्व में ख्याति अर्जित की है। तो देखिए, कोई भी राष्ट्र किसे कहते हैं, राष्ट्र किसे कहते हैं, तो उसकी स्वयं की भूमि होनी चाहिए। जैसे ये भारत देश है तो भूमि है भारत की, इधर चीन है, इधर पाकिस्तान है, इनसे विवाद किस चीज को लेकर के होता है? भूमि को लेकर के ही। कुछ स्थानों पर पाकिस्तान कहता है हमारा है और उधर चाइना कहता है हमारा है, भारत कहता है कि नहीं हमारा है और ये कहते हैं नहीं हमारा है। तो भूमि मेन तत्व है। तो किसी को राष्ट्र किसको कहेंगे? जिसकी क्या हो, भूमि हो, जनसंख्या भी हो, संप्रभुता यानी उस पर किसी दूसरे देश का अधिकार नहीं होना चाहिए। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से भारत एक संप्रभु राष्ट्र है। और सरकार यानी वहां कोई व्यवस्था होनी चाहिए उस देश को चलाने की, तो उसे हम कहते हैं राष्ट्र। और देश की सीमाओं को सुरक्षा रखने के लिए कौन है? सैनिक। तो, तो ये बीएसएफ का एक चित्र है, सीमा पर निगरानी रखते हुए सीमा सुरक्षा बल के जवान। इधर जो पाकिस्तान के बॉर्डर है राजस्थान की तरफ, ये गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, तो इधर ये जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर, जहां बिल्कुल बॉर्डर के पास में जो है, तो इधर सैनिक जब ड्यूटी करते हैं तो ऊंट पर बैठ के करते हैं, रेगिस्तान का जहाज है।
राष्ट्र के समक्ष सुरक्षा चुनौतियाँ। भारत के समक्ष सुरक्षा चुनौतियाँ निरंतर उपस्थित रही है। ये चुनौतियाँ विभिन्न स्तरों पर विद्यमान है। शत्रु का खतरा न केवल देश की सीमाओं पर विद्यमान रहता है, अपितु देश के सुरक्षा चक्र को भेदकर आतंकवादी गतिविधियों के द्वारा देश के आंतरिक भागों में भी चुनौतियाँ प्रस्तुत करने का प्रयास करता रहता है। तो जो शत्रु होता है वो देश के अंदर आकर के देश को नुकसान पहुंचाना चाहता है, आतंकवादी गतिविधियाँ करते हैं, जैसे पाकिस्तान है तो वो लगातार भारत में आतंकवादी गतिविधियाँ करने का प्रयास करता है, कई बार करता भी है। तीसरी तरफ़ तीसरी तरफ़ वह देश की एकता के ताने बाने पर भी प्रहार करने का प्रयास करता रहता है। इन विभिन्न तरह की सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए देश में विभिन्न स्तरों पर सुरक्षा व्यवस्था स्थापित है। भारत पश्चिम में पाकिस्तान से तो उत्तर में चीन से घिरा हुआ है। तो पश्चिम में पाकिस्तान है और उत्तर में चीन है। ये देश भारत पर आक्रमण कर चुके हैं। इन देशों के साथ भारत का सीमा विवाद भी है। पाकिस्तान आतंकवादी गतिविधियों का सहारा लेकर भारत से परोक्ष रूप से युद्ध छेड़े हुए हैं। भारत की उत्तरी सीमा पर आए दिन गोलीबारी होती रहती है। उत्तरी पूर्वी सीमा पर चीन आए दिन सीमा का उल्लंघन कर रहा है और अभी तो बहुत ज़्यादा समस्या बढ़ रही है। हो सकता है कि चीन के साथ युद्ध की संभावना भी बढ़ रही है। जिस तरह से जो घटनाएँ हो रही है ऊपर वहाँ तो भारतीय सेना भी पूरी वहाँ जारी है, पूरी बटालियन के साथ, पूरी आर्मी के साथ। सीमाओं पर घुसपैठ का खतरा भी लगातार बना रहता है। देश में कुछ क्षेत्र अलगाववादी और नक्सलवादी हिंसा से ग्रसित हैं, जो देश के लिए एक तरह से विद्रोह का काम करते हैं, देश में रहते हुए जो देश के लिए खतरनाक हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा को हम दो प्रकार से देखते हैं, बाह्य सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा। बाह्य सुरक्षा बाह्य सुरक्षा से आशय देश की सीमाओं की सुरक्षा से है। प्रथम सुरक्षा पंक्ति के रूप में देश की सेनाएँ शत्रु से मुकाबला कर उसे परास्त करती है। जब युद्ध नहीं होता और शांति काल होता है, तब सेनाएँ सीमा से कुछ दूर रहती है। उस समय दूसरी सुरक्षा पंक्ति के रूप में सीमा सुरक्षा बल, तटरक्षक बल, भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस व अन्य सुरक्षा बल देश की सीमाओं पर गश्त करते हुए निगरानी रखते हैं। तो जिस समय युद्ध की जैसी आशंकाएँ नहीं है, शांति काल का समय हो, तो उस समय गश्त करते ही हैं। आप देखते हैं बीएसएफ वगैरह, आप जैसे आप बाड़मेर, जैसलमेर इधर जाइए, कभी भी अगर जाते हैं तो आप इस तरफ़ का जो क्षेत्र है आप देख लेंगे कि वहाँ पर सैनिक जो है वो लगातार गश्त करते हैं। वे आतंकवादियों, घुसपैठियों और तस्करों को सीमा पार करने से रोकते हैं। कई बार न्यूज़पेपर में भी आता है, आप देखते भी हैं कि इस तरह से जो लोग हैं वो गलत तरीके से दूसरे देश में घुस रहे थे और उनको पकड़ लिया गया। उनके पास से इतना अफीम मिला, इतना ये गा, जो गांजा, चरस, इस तरह की चीजें मिली या असला बारूद प्राप्त हुआ। युद्ध की आशंका होने पर सेनाएँ सीमा पर आ डरती है और शत्रु का मुकाबला मुकाबला करने के लिए मोर्चा संभाल लेती है।
अब है भारतीय सेना। भारतीय सेना के तीन अंग है, थल सेना ज़मीन पर युद्ध करती है, जल सेना नेवी जो है वो समुद्री सीमाओं पर युद्ध करती है और वायु सेना जो एयरफोर्स है वो आकाशीय सीमाओं की निगरानी रखती है। युद्ध में आकाश मार्ग से शत्रु के आक्रमण का मुकाबला कर थल सेना, जल सेना की मदद करती है। तो आकाश से जो हमला होता है वो ज़्यादा ठीक होता है क्योंकि उसमें ऊपर से व्यक्ति खुद को बिना नुकसान पहुंचाए बिना जो है वो सामने वाले को ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकता है। बॉर्डर फ़िल्म जो आई थी सनी देओल वाली, उसमें जब फ़िल्म का एंड होने वाला होता है, उस समय आप देखते हैं कि अचानक जैसे सनी देओल के सामने एक टैंक आ जाता है और सनी देओल उसके सामने गिरा हुआ होता है। इतने में ही ऊपर से वो देखता है कि वो टैंक जो है वो उड़ जाता है। तो वो देखता है कि ये कैसे टैंक उड़ा, इसको किसने उड़ाया? तो देखता है ऊपर से हवाई जहाज़ जो हमारी ये एयरफोर्स है, ये उस समय तक आ चुकी होती है और उसने वो टैंक उड़ा दिया। और उसमें जैकी श्रॉफ बैठा था तो वो हाई करता है ऊपर से और सनी देओल ठीक है सब अब ठीक है। ये एयरफोर्स की एक सबसे बड़ी सुविधा होती है कि कहीं भी आप जहाँ इंडियन, जहाँ थल के माध्यम से या ये नौ सेना जो नौसेना है ये नहीं पहुँच सके, वहाँ भी एयरफोर्स क्योंकि हवाई जहाज़ तो ऊपर हवा में है, वो तो कहीं भी जा सकता है, तो बहुत बड़ा रोल है। तीनों सेनाओं के अपने अपने सेना अध्यक्ष होते हैं। भारतीय सेना के अंदर सरकार के नियंत्रण में कार्य करती है। इंडियन आर्मी जो है वो किसके नियंत्रण में काम करती है? केंद्र सरकार के। भारत का राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है। तो भारत का राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति। थल सेना, जल सेना और वायु सेना। और भारतीय सेना किसके नियंत्रण में काम करती है? तो केंद्र सरकार के नियंत्रण में। तो ये थल सेना का देखिए चिन्ह है सामने, ये जल सेना और ये है वायु सेना। तो यहाँ देखिए इंडियन आर्मी के अंदर आपको तलवार और जो अशोक स्तंभ है तो वो सभी में दिखाई देगा। ये जल सेना का है, ये वायु सेना है। भारतीय सेना उच्च प्रशिक्षित तथा परमाणु हथियार और शक्तिशाली आधुनिक हथियारों से युक्त विश्व की एक अनुशासित और शक्तिशाली सेना है। भारतीय सेना ने उन्नीस सौ बासठ, पैंसठ, इकहत्तर और निन्यानवे में दुश्मन के आक्रमणों का मुंह तोड़ जवाब देकर दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए थे। विश्व के अनेक युद्धग्रस्त देशों में युद्धों को रोकने के लिए भारतीय सेना ने संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में शांति सेना के रूप में भी कार्य किया है। विश्व में शांति की स्थापना में भी अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तूफ़ान, बाढ़, भूकंप, दंगे आदि विपत्तियों के समय भी सेना नागरिक प्रशासन की मदद करती है। तो आप देखते हैं कि कोई भी समस्या होती है तो वहाँ आर्मी सबसे पहले आती है।
तो आप देखते हैं कि कई बार ये बाढ़ वगैरह आती है, कोई भी समस्या आती है तो इंडियन आर्मी हर जगह मदद करती है, चाहे भूकंप हो, चाहे दंगे हो, चाहे बाढ़ हो, चाहे तूफान हो। तो इसलिए लोग भी जो हैं वो आर्मी की इज्जत करते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं। जैसे अगर मान लीजिए मैं आपके सामने एक चीज कहूं कि सैनिक, तो आपके मन में एक बहुत अच्छा भाव आएगा कि आर्मी के ड्रेस पहने हुए कोई व्यक्ति है, हाथ में बंदूक है, सिर पे टोपी है और देश के लिए समर्पित सीमा पे खड़ा हुआ एक जवान। तो फिर मैं कहूं पुलिस, तो लोगों में थोड़ी सी नेगेटिविटी आती है। ये देखिए कमी एक सिस्टम की होती है। लोग आर्मी पर विश्वास करते हैं, सेना पर विश्वास करते हैं, सैनिक का रेस्पेक्ट करते हैं, सेना का रेस्पेक्ट करते हैं, जबकि पुलिस का उतना रेस्पेक्ट नहीं करते वो, जबकि दोनों ही हमारी आवश्यकता है। और रात दिन काम में पुलिस का बहुत बड़ा योगदान होता है। अगर दो घंटे के लिए पुलिस हट जाए तो पूरे देश का स्वरूप बदल जाएगा। इतनी आवश्यकता है पुलिस की। लेकिन यह समस्या एक सिस्टम की होती है। युवा जब भर्ती होता है, कोई आर्मी में गया और एक पुलिस वाले जो है, एक गया पुलिस लाइन में, एक गया आर्मी की लाइन में, तो युवा तो वही है, पहले बेरोजगार था वो या तो आर्मी में गया या पुलिस में गया, लेकिन भविष्य में जाकर के कोई रेस्पेक्ट पाएगा, कोई उतना नहीं पाएगा। तो ये कारण एक सिस्टम है, सब इस सिस्टम के कारण है। तो ये चीजें हैं। और अगर पुलिस के अंदर भी बहुत अच्छे अच्छे लोग होते हैं, कई बहुत ईमानदारी से अपना काम करते हैं, भ्रष्ट नहीं होते, भ्रष्टाचार नहीं करते बिल्कुल भी। विश्व की दूसरी शक्तिशाली सेनाओं की बराबरी पर बने रहने के लिए भारतीय सेना को आवश्यकता अनुसार आधुनिकतम हथियार, सैन्य तकनीक और प्रशिक्षण उपलब्ध कराते रहना आवश्यक है। भारत काफी सैन्य सामग्री और तकनीक विदेशों से खरीदता रहा है, परंतु अब भारतीय रक्षा वैज्ञानिकों ने पर्याप्त मात्रा में स्वदेशी उन्नत तकनीक विकसित करने में सफलता प्राप्त कर ली है। देश के रक्षा और अनुसंधान संगठन जैसे अनुसंधान संस्थानों में भारतीय रक्षा वैज्ञानिक इस प्रयास में लगे रहते हैं। भारत सैन्य सामग्री के उत्पादन में आत्मनिर्भरता की ओर अग्रसर है। अब तो अग्नि और पृथ्वी जैसे शक्तिशाली प्रक्षेपास्त्र, टैंक, लड़ाकू विमान, जहाज और अन्य हथियारों का उत्पादन देश में ही हो रहा है। तो बाहर से भी हम जो है ये चीजें काफी लेते हैं और देश के अंदर भी बन रही है। भारत के सुरक्षा कवच सुखोई थर्टी एम के आई, यह भारत की आवश्यकता के अनुसार रूस में निर्मित दो शक्तिशाली इंजन वाला लड़ाकू विमान है। इस पर ब्रह्मोस और निर्भय जैसी क्रूज मिसाइलें लगाई जा सकती हैं। यह प्रतिकूल मौसम में भी उड़ान भर सकता है, तो चाहे सर्दी गर्मी कोई सी भी हो, तो ये मिसाइलें इसमें लगाई जा सकती है, सेट की जा सकती है और फिर अंदर से एक बटन दबाना है और वो अपने लक्ष्य पर जाकर के लग जाएगी। तो ये रूस से लिए गए हैं। और अभी देखिए, जस्ट अभी कुछ दिन पहले ही एक और लड़ाकू विमान है जो हमने किसी देश से लिया है और अभी अभी उसका मुहूर्त किया गया था। तो क्या नाम था उसका बताना है कि आप कितने अलर्ट हैं। अभी कुछ समय पहले की बात है, जस्ट कुछ दिन पहले की, और किस देश से हमने लिया है, दोनों चीजें बताएं तो और भी अच्छा है। ब्रह्मोस मिसाइल, इसका निर्माण रूस और भारत के संयुक्त उपक्रम द्वारा किया गया है। इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर है। यह जमीन, समुद्र, उपसमुद्र और आकाश से समुद्र और जमीन पर स्थित लक्ष्य पर हमला करने में सक्षम है। यह मिसाइल पहाड़ी क्षेत्रों के पीछे छिपे लक्ष्य पर भी निशाना लगाने में सक्षम है। जैसे मान लीजिए कोई पहाड़ों के वगैरह छिपा हो या कहीं भी हो, तो ये भी एक मिसाइल है। ये जैसे ब्रह्मोस मिसाइल है तो वैसे एक मिसाइल, ये ब्रह्मोस मिसाइल ही है ये, तो कहीं भी हमला करवा सकते हैं इससे। मारक क्षमता 290 किलोमीटर है, यानी 290 किलोमीटर तक की दूरी के किसी भी चीज को ये उड़ाने में सक्षम है ब्रह्मोस मिसाइल। आईएनएस विक्रमादित्य, यह भारत का विशाल क्षेत्रफल वाला विमान वाहक युद्धपोत है। इसका क्षेत्रफल तीन फुटबॉल के मैदान के बराबर है। यह मिग 29 जैसे कुल 24 विमानों को ले जाने में सक्षम है। इस पर विमान पट्टी भी मौजूद है। तो ये आईएनएस विक्रमादित्य जो है ये हमारे जहाज हैं इस तरह से, और विशाल पानी पे विशाल जहाज, तो इस पर विमान वाहक पट्टी होती है जिसपे विमान उतर सकता है। तो आप सोच लीजिए कि विमान दौड़ता हुआ आएगा तो कई दूर तो उसको दौड़ते हुए चाहिए विमान को, तो बहुत बड़े बड़े जहाज होते हैं ये। T ninety S Bhishma tank, इससे पांच किलोमीटर के दायरे में प्रहार किया जा सकता है। इस टैंक पर किसी भी प्रकार के रासायनिक, जैविक और रेडियो एक्टिव हमले का असर नहीं होता। तो ये तो देखिए विक्रमादित्य का चित्र है और ये युद्धक टैंक है भीष्म टी नाइनटी एस। तो इससे पांच किलोमीटर के दायरे में प्रहार किया जा सकता है। इस पर किसी भी चीज का असर नहीं होता, ना रासायनिक, जैविक, रेडियो एक्टिव किसी भी हमले का असर नहीं होगा इस टैंक पे। तो इसमें अंदर बैठो और पांच किलोमीटर तक के दायरे में जो भी है उसको उड़ा सकते हो। तो ये T S T ninety S Bhishma tank. Next आता है कि इसे रिमोट से भी नियंत्रित किया जा सकता है।
इसका डिज़ाइन इस तरह का है कि हमला होने पर बम इस टैंक से टकराकर कमज़ोर पड़ जाता है तथा उससे निकलने वाले विकिरण टैंक के अंदर बैठे जवानों को हानि नहीं पहुँचा सकते हैं। इसके बाद आता है आईएनएस चक्र टू। ये क्या है? ये एक पनडुब्बी है, जो परमाणु संयंत्र संयंत्र युक्त पनडुब्बी है, जो पानी के भीतर 600 मीटर गहराई पर रह सकती है। पानी के अंदर 600 मीटर की गहराई तक ये पनडुब्बी चल सकती है। पनडुब्बी होती वो है जो पानी के अंदर चले और ये लगातार तीन माह तक समुद्र के अंदर रह सकती है। तो ये चीज़ है। अर्धसैनिक बल और सीमा सुरक्षा। भारतीय की थल सीमा की लंबाई 15,200 किलोमीटर और जल सीमा की लंबाई 7,516 किलोमीटर है। शांति काल में विभिन्न अर्धसैनिक बल सीमा की निगरानी रखते हैं। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के जवान भारत की पाकिस्तान और बांग्लादेश से लगने वाली थल सीमा पर तैनात रहते हैं। उत्तर पूर्व के पर्वतीय इलाके में चीन से लगी सीमा पर भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबी के जवान निगरानी रखते हैं तो वहीं समुद्र सीमा की निगरानी तट रक्षक बल, जो कोस्ट गार्ड के जवान हैं, ये रखते हैं। सीमाओं पर गश्त करते हुए निगरानी रखने वाले ये अर्धसैनिक बल आतंकवादियों, तस्करों और घुसपैठियों को देश में घुसने से रोकते हैं। सीमाओं की निगरानी के लिए देश में अन्य सुरक्षा बल भी मौजूद है। तो ये आप देखते हैं कि भारत की थल सेना की लंबाई इतनी है और जल सीमा की लंबाई इतनी है। तो दोनों तरफ़ ही सुरक्षा की आवश्यकता है। अब जैसे पानी है, पानी की तरफ़ से मुंबई है तो मुंबई पे जो हमले हुए थे, आप देखा था कि वो पानी के थ्रू ही आए थे, बोट के थ्रू। तो ये कोस्ट गार्ड होते हैं जो कि वहाँ लगातार निगरानी करते हैं पानी में कि कोई दूसरे देश का जहाज़ या कोई भी बोट इस तरह से अवैध रूप से हमारे देश की सीमाओं में तो नहीं घुस रही है। तो उसके लिए है। भारत की सशस्त्र सेनाओं के सहयोग के लिए इन अर्धसैनिक बलों के अलावा प्रादेशिक सेना, नेशनल कैडेट कोर, एनसीसी, नागरिक सुरक्षा दल, सिविल डिफेंस आदि संगठन सेना के सहयोग के लिए तैयार किए गए हैं। सैन्य शिक्षा प्राप्त करने के लिए विद्यार्थी अपने स्कूल व कॉलेज में चलने वाले एनसीसी से जुड़ सकते हैं। तो एनसीसी के विद्यार्थी होते हैं तो आप जानते हैं A certificate, B certificate, C certificate मिलते हैं विद्यार्थियों को इसमें। तो काफ़ी चीज़ें सिखाते हैं। सैन्य शिक्षा प्राप्त करने के लिए विद्यार्थी अपने स्कूल और कॉलेज में चलने वाले एनसीसी से जुड़ सकते हैं। देश के सामान्य नागरिक प्रादेशिक सेना और नागरिक सुरक्षा दल से जुड़कर सहयोग कर सकते हैं। प्रसिद्ध क्रिकेटर कपिल देव और महेंद्र सिंह धोनी प्रादेशिक सेना से जुड़े हुए हैं। वैसे अनेक देशों में नागरिकों को सैनिक शिक्षा और नागरिक सुरक्षा का प्रशिक्षण प्राप्त करना अनिवार्य है। तो ये चीज़ें हैं। और कई देश ऐसे हैं जिनमें जो सैनिक शिक्षा है, वो प्राप्त करना अनिवार्य है।
तो ये चीजें हैं। और कपिल देव और महेंद्र सिंह धोनी जो है वो प्रादेशिक सेना जो है, जो एक प्रकार से बॉर्डर वगैरह पे, जैसे उनका उस टाइम का नहीं होता कि बॉर्डर वगैरह पे ड्यूटी करें या, तो ये इनका जुड़ने का उद्देश्य क्या है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मोटिवेट करना आर्मी की तरफ आने के लिए, क्योंकि लोगों में आर्मी की तरफ रुझान धीरे धीरे कम हो रहा है कि, और जो दूसरी सर्विस है उनकी तरफ जाना ज्यादा पसंद कर रहे हैं। तो इसलिए अब आर्मी की तरफ लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए जो लोग फेमस होते हैं उनको जोड़ा जाता है। आंतरिक सुरक्षा, देश में आंतरिक सुरक्षा के लिए पुलिस और अन्य विशिष्ट अर्धसैनिक बल और आरक्षित बल होते हैं। आंतरिक सुरक्षा की जिम्मेदारी मुख्यतः राज्यों की होती है। प्रत्येक राज्य का अपना स्वयं का पुलिस संगठन होता है। पुलिस अपने राज्य में आपराधिक और समाज विरोधी गतिविधियों से निपटती है और अपराधियों को सजा दिलाती है। आंतरिक सुरक्षा से जुड़े अन्य अनेक सुरक्षा बलों में से प्रमुख निम्नलिखित हैं। राजकीय railway police GRP, railway protection force RPF, railway की संपत्ति की रक्षा करते हुए ट्रेन व रेलवे स्टेशनों पर अपराधों की रोकथाम करते हैं। तो आप देखते हैं कि जो रेलवे पुलिस होती है GRP, railway protection force RPF, तो ये रेलवे की संपत्ति की रक्षा करते हैं। ट्रेन और रेलवे स्टेशनों पर अपराधों की रोकथाम के लिए जो पुलिस होती है वह रेलवे की पुलिस। केंद्रीय आरक्षित पुलिस बल सीआरपीएफ आवश्यकता के समय उपद्रवग्रस्त क्षेत्रों में राज्य की पुलिस की सहायता करता है। अब जैसे मान लीजिए कहीं कोई थाना है, अब जयपुर में अगर मान लीजिए कोई थाना है तो उस क्षेत्र में अचानक बहुत बड़ा एक तरह से दंगा हो गया। अब पुलिस तो ऐसा थोड़ी है कि एक थाने में हजार दो हजार इस तरह से कोई पुलिस वाले होंगे, वही संख्या होती है बीस तीस चालीस पचास इस तरह से संख्या है पुलिस वालों की। तो इतने बड़े दंगे को कंट्रोल करना संभव नहीं है कि इतने कम पुलिस वाले कंट्रोल कर पाए। तब वहां जो केंद्रीय आरक्षित पुलिस पुलिस बल है ये आता है सीआरपीएफ, तो ये पुलिस की सहायता करता है ऐसी चीजों को कंट्रोल करने में। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल देश के महत्वपूर्ण औद्योगिक प्रतिष्ठानों और हवाई अड्डों की सुरक्षा करता है। तो हवाई अड्डे वगैरह हैं या बड़े औद्योगिक प्रतिष्ठान हो, वहां भी आप देखते हैं तो वहां कौन होते हैं? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, तो वो इनके जवान होते हैं। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप एसपीजी, ये बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जैसे अति महत्वपूर्ण व्यक्ति जो हैं VVIP, very very important person, इनकी सुरक्षा में लगे होते हैं। तो ये अलग अलग बताए हैं फोर्स की कौन कौन सी फोर्स होती है, आ, किसका क्या कार्य होता है। अब मान लीजिए आपको कभी हवाई जहाज में चढ़ना हो, तो अगर आप एयरपोर्ट गए तो वहाँ भी आपको पुलिस वाले दिखाएँगे, पुलिस वाले दिखाई देंगे, पुलिस की वर्दी में भी दिखाई देंगे और आर्मी से मिलती जुलती सी ड्रेस होगी अलग, उसमें भी दिखाई देंगे। तो कई तरह के आप आप कभी सोचिएगा कि ये अलग अलग कैसे हैं? इन्होंने पुलिस वाली वो पहन रखी है वर्दी, इन्होंने कुछ और पहन रखा है, इनकी ड्रेस कुछ और है। तो इस तरह से वहाँ अलग अलग ड्यूटी होती है और जैसे सी I S F है जो ये काम करते हैं। देश की सुरक्षा हेतु नागरिकों के कर्तव्य हैं। देश की सुरक्षा की जितनी ज़िम्मेदारी सेना की है, उतनी ही ज़िम्मेदारी प्रत्येक नागरिक की भी है। देश की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। इस कर्तव्य का पालन करने के लिए हमें युवाओं को सेना और अर्धसैनिक बलों में भर्ती के लिए प्रेरित करना चाहिए। देश का कोई भी गोपनीय दस्तावेज़ या सूचना विदेशियों को न दें। जासूसी जैसी संदिग्ध गतिविधियों की जानकारी पुलिस प्रशासन को देनी चाहिए। देखिए, कई बार आप ये आता भी है मीडिया में, न्यूज़पेपर में कि भारत देश का कोई व्यक्ति है, वो दूसरे देश वालों के साथ मिला हुआ था और उन्हें यहाँ के गोपनीय दस्तावेज़ उपलब्ध करवा रहा था। अगर आपको ऐसी कोई सूचना मिलती है तो जो आपकी स्थानीय पुलिस प्रशासन है वहाँ का, उनको इसकी सूचना देनी चाहिए। जब हमारे सैनिक मोर्चे पर लड़ रहे हो तो उन्हें समय पर खाद्य सामग्री, दवाइयाँ, आवश्यक वस्तुएँ उपलब्ध करानी चाहिए और सेना का मनोबल बनाए रखना चाहिए। तो जब इस तरह का सैनिक युद्ध वगैरह हो, मोर्चे पर लड़ रहे हो तो पूरे देश का कर्तव्य है कि उनको किसी चीज़ की कमी ना रहे। युद्ध के अवसर पर जनता का हौसला किसी भी प्रकार से कम ना होने दें। कई बार जनता के मन में डर होता है कल आप तो हम मर जाएँगे। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो जनता को हौसला बढ़ाना चाहिए देश हित में। सेना और प्रशासन की पूरी मदद करें और उनके निर्देशों का पालन करें। नागरिक सुरक्षा व्यवस्था जैसे ब्लैकआउट, प्राथमिक उपचार, अग्निशमन आदि में प्रशासन का सहयोग करें। ये जैसे ब्लैकआउट करते हैं कभी कभी प्राथमिक उपचार वगैरह हैं, अग्निशमन जैसी चीज़ें हैं तो इनमें हमेशा सरकार का सहयोग करना चाहिए। आवश्यक वस्तुओं की कालाबाजारी और अनावश्यक रूप से संग्रह न करें, इस प्रकार का काम करने वाले व्यक्तियों के बारे में पुलिस को सूचित करें। तो अभी जो ऐसे अभी ये लॉकडाउन लगा हुआ था तो पुलिस वाले कई समाज सेवी जो लोग सरकार तो जिन लोगों के दिक्कत थी खाने की, आटे की, सब्ज़ी की तो ये लोग उपलब्ध करवा रहे थे। लेकिन उसके अंदर भी कुछ लोग जो हैं, अंदर ये आटे के जो हैं, बोरियाँ की बोरियाँ इकट्ठी कर रहे थे, जिनकी उनको उतनी आवश्यकता नहीं थी। तो ये चीज़ें गलत है, जिनको आवश्यकता है उनको वो चीज़ मिलनी चाहिए। आपको एक बोरी की आवश्यकता है, ले लो एक बोरी। अब वो अंदर जाके उसको कहीं जाके घर में उन्होंने छिपा दिया, फिर आ गए, साहब हम तो भूखे मर रहे हैं, हमारे तो रोटी नहीं है। तो फिर उन्होंने एक बोरी दे दिया, कई ऐसे लोग पकड़े गए। तो ये चीज़ें गलत होती है, कालाबाजारी आवश्यक, अनावश्यक रूप से संग्रह ना करें। हालाँकि लोग तो इतने धूर्त होते हैं कि अभी जैसे जो सैनिटाइजर है तो ये भी नकली बनाने के लिए मार्केट में नकली सैनिटाइजर भी आ गए तो पुलिस इनको भी पकड़ रही है, पूरे के पूरे मशीनें लगा ली नकली सैनिटाइजर बनाने की।
क्योंकि अभी अभी सबसे ज्यादा सैनिटाइजर ही बिक रहा है कि हर व्यक्ति को हाथ जो है वो सैनिटाइज करने चाहिए। अब ये भी नकली बना बना के बेच रहे हैं, तो कितने धूर्त व्यक्ति हैं। इस प्रकार का काम, और ऐसों के लिए तो मैं कहता हूं डायरेक्ट फांसी की सजा होनी चाहिए। वो जब तक वो जो अलाउद्दीन खिलजी वाला जो रूल था उसकी बाजार व्यवस्था, कितना जबरदस्त प्रशासन था उसके समय कि कोई अगर कम किसी ने तोल दिया 100 ग्राम, तो उसके शरीर से कम तोलने वाले के शरीर से 100 ग्राम मांस काट लिया जाता था। अब पहले मान लो 80 ग्राम काटा, कि नहीं नहीं पूरा 100 ग्राम ही काटेंगे। पहले मान लो 50 ग्राम कटा कर तोलो कितना है, कैसा 50 ग्राम ही कटा कर ठीक है रुक रुक अभी एक थोड़ा और काटेंगे, 20-20 ग्राम और काट काट के पूरा 100 ग्राम मांस काटते थे। अलाउद्दीन खिलजी खुद किसी बच्चे को भेज करके और ये चीजें चेक करवाता था कि ये बच्चा समझ के ये चीज इसको कम तोलता है या क्या है। ये चीजें देखने में भले ही आपको अमानवीय लगे, नहीं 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 ये तो गलत है, ये तो गलत कर रहा है, तो गलत कर रहा है तो ये चीजें गलत है, तो जो कर रहा है उसकी वजह से कितने लोग मर रहे हैं। आज जो लोग कोई कुछ भी अगर इस तरह की चीजें मिलाता है खाने में, मिलावट की चीजें करते हैं, कितने लोग खा खा के मरते हैं। कैंसर जैसी भयंकर बीमारियां, जहां आज से 20-25 साल पहले लोग कहते हैं कि कैंसर से कोई हजारों में एक आदमी सुनने को मिलता था कि किसी को कैंसर है, एक आदमी हजारों में एक सुनने को मिलता था कि किसी को हार्ट अटैक है। आज गांवों के अंदर कैंसर के पेशेंट भरे पड़े हैं। गांव के अंदर हम कहते हैं शुद्ध खान पान होता है, ये होता है, आज भी गांव के अंदर ये कहां से ये चीजें सब, ये खान पान में जो ज्यादा से यूरिया हद से ज्यादा चीजें मिलाते हैं, प्रोडक्ट ऐसे मिलाते हैं, ये सब उन चीजों की देन है ये सब। तो कोई भी व्यक्ति इस तरह से मिलावट करता है, जो ये व्यक्ति कालाबाजारी करते हैं, इनको जब तक हार्ड और जो फास्ट इस तरह का रूल अगर नहीं बनेगा तो तब तक ये चीजें नहीं होगी। तो हमें तन मन धन से राष्ट्र की सुरक्षा के लिए तैयार रहना चाहिए। इसके बाद में शब्दावली है शांति काल। वह काल जब सेना युद्धरत ना हो, जब युद्ध नहीं हो रहा तो शांति काल होता है। आपका भी शांति काल है, स्टूडेंट का भी शांति काल होता है जब वैकेंसी नहीं आई भी होती है तो। तो उस समय शांति काल में विद्यार्थी को क्या करना चाहिए, पूरे जी जान से खूब मेहनत करनी चाहिए ताकि जब वैकेंसी आए तब तक उसकी तैयारी कंप्लीट हो चुकी हो। उसके बाद वो रिवीजन करे, क्वेश्चन पेपर सोल्व करे, अपनी तैयारी को और स्ट्रोंग करे। अगर आप देख लीजिए कि अगर आर्मी है तो कभी भी आर्मी का कोई भी जवान खाली बैठा आपको कभी नहीं दिखेगा। पेड़ जो हैं वो लगाते हुए दिख जाएंगे आर्मी के जवान जो हैं, या जैसे कहीं भी सफाई कर रहे होंगे, खाली कभी नहीं बैठा के रखा जाता, कुछ ना कुछ कार्य करवाया जाता है और लगातार बार बार ये युद्धाभ्यास होते रहते हैं। कभी राजस्थान में किसी ये जैसलमेर में हो रहा है, कभी बाड़मेर में हो रहा है, कभी बीकानेर में हो रहा है।
तो ये लगातार युद्धाभ्यास क्यों होते हैं? ताकि कल को भविष्य में कभी कोई युद्ध हो तो ऐसा नहीं हो कि साहब हम तो युद्ध करना ही भूल गए। इसलिए तो विद्यार्थी, समझदार विद्यार्थी वही होता है जो शांति काल में जितना पसीना बहेगा, उसको युद्ध के मैदान में खून उतना ही कम बहाना पड़ेगा, ये कहावत है ये। और ये मैं कई बार बोलता भी हूँ इसे। शांति सेना दो युद्धरत देशों को युद्ध से रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में निगरानी रखने वाली अन्य देशों की सेना। तो भारतीय सेना भी कई बार कई जगह जाती है, यूएनओ भेजता है, अफ्रीका में, श्रीलंका में, कई महाद्वीप में कई बार आवश्यकता पड़ती है। तो ब्लैकआउट, युद्ध के दौरान प्रशासन और नागरिकों द्वारा कार्यालयों, सार्वजनिक स्थानों और घरों में अंधेरा रखना। अब कई बार मान लीजिए ब्लैकआउट वैसे भी रखते हैं कई बार, और कई बार जैसे युद्ध की स्थिति है तो उसमें यह है कि कोई भी नागरिक है, किसी भी जो शहर है उसमें लाइट नहीं जलाई जाएगी। तो उसके रीजन होते हैं कि अगर मान लीजिए युद्ध होगा तो ये तो नहीं देखा जाएगा कि कौन सा शहर आ रहा है, कौन सा नहीं है, कौन रहता है। ऊपर से दुश्मन देश का फाइटर प्लेन अगर ये नगर बसा हुआ है तो ऊपर से फाइटर प्लेन को दिख जाएगा कि पूरे नगर में रात के समय लाइट ही लाइट होगी, तो वो समझ जाएगा कि यहाँ कोई नगर है, उसको तो एक बम ही गिराना है। और अगर पूरे नगर में अंधेरा होगा तो उसको ऊपर से फाइटर प्लेन उड़ जाएगा, उसको मालूम ही नहीं चलेगा कि नीचे कोई नगर भी है। तो इसलिए जो है सरकार जब ब्लैक ब्लैकआउट रखती है तो ये सभी लोगों की जिम्मेदारी है कि वो सारी लाइटें ऑफ रखें। और सरकार भी जैसे मान लो लाइट काट दी तो कई मोबाइल फोन की लाइट है वो जला लेंगे, मोमबत्ती जला लेंगे। तो पता नहीं क्या लोगों के जो इस तरह की चीजें हैं तो यह ध्यान में रखनी चाहिए कि इस तरह का कोई कार्य ना करें। ये कई क्वेश्चन हैं। देश के निर्माण के लिए आवश्यक है क्या है? सरकार, भूमि, जनसंख्या और उपयुक्त सभी। तो सभी चीजें हैं। अग्नि नामक हथियार है टैंक, लड़ाकू विमान, विमान वाहक पोत और प्रेक्षापास्त्र। तो प्रेक्षापास्त्र हो जाएगा इसका, प्रेक्षपास्त्र। इसके बाद है सैन्य शिक्षा हेतु विद्यार्थी जुड़ सकते हैं किससे? तो एनसीसी से। स्तंभ ए को ब से सुमेलित करें। राजकीय रेलवे पुलिस, तो रेलवे पुलिस कौन सी हो जाएगी? ट्रेन व रेलवे स्टेशनों की सुरक्षा। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, तो औद्योगिक प्रतिष्ठानों की सुरक्षा। केंद्रीय आरक्षित पुलिस बल, उपद्रव ग्रस्त क्षेत्रों में राज्य पुलिस की सहायता और स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, अति महत्वपूर्ण व्यक्तियों की सुरक्षा।
निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। भारतीय सेना आकाशीय सीमाओं की निगरानी रखती है, तो कौन सी? भारत का तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है और प्रथम परमवीर चक्र परमवीर चक्र किसे प्रदान किया गया? इन तीनों क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट करके बताना है। तो ये मित्रों आपकी आठवीं क्लास की जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक है ये कंप्लीट होती है और बड़ी ही जबरदस्त तरीके से इन्होंने पॉलिटी के इतने बेसिक समझा रखे हैं कि कोई विद्यार्थी ध्यान से इन वीडियो लेक्चर को सुनता है तो उस विद्यार्थी को बेसिक ढांचा जो है हमारे संविधान का उसको समझने में बहुत सहायता मिलेगी। आगे जब वो पढ़ेगा तो उसको वो चीजें समझने में काफी सहायता मिलेगी कि बेसिक चीजें क्लियर होनी चाहिए कि मेन मेन इन चीजों में डिफरेंस क्या होता है। तो आज की क्लास में इतना ही, बाकी अब आगे जो है नाइन्थ क्लास की पॉलिटी से हम आगे पढ़ेंगे। तो जल्दी ही ये जो आपके चैप्टर हैं ये कंप्लीट होने वाले हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।